आप सभी प्यारे छात्रों का आपके अपने परिवार में स्वागत है। आप सभी विद्यार्थियों के लिए ये एक शानदार सेशन होने वाला है। क्या है RPF में सिलेक्शन का मास्टर प्लान और किन बच्चों का सिलेक्शन इजी होगा। कई सारे नेगेटिव एस्पेक्ट्स भी होते हैं और कई सारे पॉजिटिव एस्पेक्ट्स भी होते हैं। ये वीडियो उन बच्चों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं बनाई जा सकती है, वो अगर ये बात कहने वाले हैं, जैसे कोई बच्चा ये कह देगा कि सर जी मेरा तो क्या ही मतलब है, मेरा तो सीट ही नहीं है, इतनी वैकेंसीज ही नहीं है, तो ये मास्टर प्लान उसके लिए काम का ही नहीं है। वो तो अपने लेवल पे अपने ही अपने आप से ही संघर्ष कर रहा है कि कौन सी उसको सीट चाहिए उसको नहीं पता। वैकेंसीज मुझे पता है वैकेंसीज वैसे भी कम है, लेकिन हम उस लेवल पे इवेंट नहीं कर पाएंगे ना, हम उसके ऊपर इवेंट थोड़ी करेंगे कि बेटा चलो फॉर्म नहीं भरने का तरीका बताता हूं कैसे आप अपने आप को नेगेटिविटी में डाल सकते हो, आ जाओ। नहीं तो क्या बताएंगे कि चौवालीस सौ साठ जो पद आए हैं उन पे सिलेक्शन कैसे लिया जा सकता है, उसके बारे में चर्चा करने के लिए ये इवेंट है। क्या मास्टर प्लान होगा, किन बच्चों का सिलेक्शन होगा और क्या वाकई में कंपटीशन आपके लिए टफ है क्या, और आपके कॉम्पिटिटर है कौन, किस तरह के बच्चे आपके कॉम्पिटिटर हैं। क्या ALP का बच्चा आपका कॉम्पिटिटर है, क्या NTPC का बच्चा आपका कॉम्पिटिटर है, क्या एसएससी सीजीएल देने वाला आपका कॉम्पिटिटर है, क्या एसएससी सीएचएसएल देने वाला आपका कॉम्पिटिटर है। कॉम्पिटिटर है तो कौन है आपका, दोनों चीजों पर डिस्कशन करेंगे। एसआई और कांस्टेबल दोनों ही पोस्टों के बारे में डिस्कशन करेंगे। आइएगा स्टार्ट करते हैं। मास्टर प्लान की गणित समझने के लिए तैयार हो जाइए आप लोग। पूरी की पूरी चीजें सटीक तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा। पूरी वीडियो लास्ट तक देखना, बहुत सारे आपके डाउट क्लियर होंगे। चलिए आइए। युद्ध की तैयारी हमेशा युद्ध से पहले की जाती है। अगर आप फॉर्म भरेंगे या पेपर की तैयारी करेंगे तो उसकी तैयारी आपको पहले ही करनी पड़ेगी। सपनों में या नींदों में तैयारियां नहीं होती हैं और सोचने से भी तैयारी नहीं होती है। चलिए, ये नोटिफिकेशन आया, ये नोटिफिकेशन भी काफी ड्रामेटिक रहा। पहले आया, लोगों ने कहा नहीं है, हमने कहा है, फिर रियल आया, तब लोगों सबने कहा है, हम तो पहले कह चुके थे कि है। तो ये एक्चुअल बात है कि आपके पास ऑथेंटिक जो खबर मैं देता हूं वो ऑथेंटिक ही रहती है। तो ये एक ट्रस्ट भी है इस चैनल के साथ आप लोगों का, ये आपका प्यार भी है कि मैं अपनी बातों पर भी रहता हूं और आप लोगों के लिए काम भी कर रहा हूं। मैं ये क्यों दिखा रहा हूं, बार बार बताने की मेरी कोई मंशा नहीं है, मैं इसलिए दिखा रहा हूं कि पंद्रह अप्रैल से शुरू होंगे फॉर्म आपके, चौदह मई तक चलेंगे फॉर्म, भर सकते हो। तीन साल का रिलैक्सेशन मिल रहा है, तो मास्टर प्लान में ये समझ लो कि तीन साल का रिलैक्सेशन बहुत फायदेमंद है आपके लिए। तो सबसे पहली बात है तीन साल का एज रिलैक्सेशन, सबको पता है। मेडिकल स्टैंडर्ड बी वन चाहिए। आज मैं ये स्थिति स्पष्ट कर दूंगा, ये मेडिकल स्टैंडर्ड चाहिए आपको। अगर आप इस मेडिकल स्टैंडर्ड के अंदर नहीं आते हो ना तो भी आप फॉर्म भर ही नहीं सकते हो, तो आपको दिमाग ही नहीं लगाना, क्योंकि यहां से आपको इस इवेंट के बाद क्लैरिटी मिल जाएगी कि आप फॉर्म भर पाओगे या नहीं भर पाओगे। अगर आप नहीं भर पाओगे तो इस वैकेंसी के बारे में सोचना छोड़ो और दूसरी वैकेंसी के बारे में सोचो, क्योंकि साल भर वैकेंसी आपकी आने वाली है, तैयारी आपको करनी पड़ेगी, कोई दूसरा तैयारी करने नहीं आएगा। क्या दूसरे कोई तैयारी कर सकता है आपकी जगह? नहीं कर सकता। चलिए, तो सर ये जो RPF एसआई और कांस्टेबल की वैकेंसी है उनमें फर्क क्या है? बहुत फर्क है। सबसे पहली बात तो सब इंस्पेक्टर जो बच्चा भरता है ना, उसकी सोच ही अलग रहती है, सब इंस्पेक्टर बनना रहता है उसको, बहुत अच्छी सोच है। कांस्टेबल वाला जो बच्चा है उसकी सोच वैसी ही है, क्योंकि उसकी जो क्वालिफिकेशन है वो टेंथ पास मांगी गई है और ये ग्रेजुएट वाली मांगी गई है। तो ग्रेजुएट वाला जो बच्चा है वो कांस्टेबल भी भरता है, एसआई भी भरता है, पोस्ट भी उसी हिसाब से है। चार सौ बावन वैकेंसी एसआई में है और बयालीस सौ आठ वैकेंसी कांस्टेबल में है। आप सभी लोगों के लिए मास्टर प्लान बहुत ही क्लियर रखने वाला हूं मैं। पहले तो आप मेडिकली फिट रहे, आप फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट में आप अपने आप को पास महसूस करें कि आप हो सकते हैं नहीं हो सकते हैं। आपका कॉम्पिटिटर कौन है? एसएससी जीडी वाला बच्चा आपका कॉम्पिटिटर है, एसएससी एमटीएस वाला बच्चा आपका कॉम्पिटिटर है, एसएससी सीपीओ वाला बच्चा आपका कॉम्पिटिटर है, और इवन कह सकता हूं कि रेलवे रेलवे के स्पेशली तैयारी करने वाला आपका कॉम्पिटिटर है। यानी कि अगर मैं हंड्रेड बच्चों की चीजें लेता हूं, सौ बच्चे मैं मान के चलता हूं, तो सौ बच्चों के अंदर केवल और केवल तीस बच्चे ही आपके कॉम्पिटिटर में आते हैं। सत्तर बच्चे कोई लेजी है, आ, आल, आलसी है, तो वो मैं, उसकी फिजिकल एफिशिएंसी ठीक नहीं है, उसका फिजिकल मेजरमेंट ही ठीक नहीं है, वो चेस्ट एक्सपेंडेड ही नहीं कर सकता, कोई हाइट में कम रह जा रहा है, किसी का चश्मा लग रहा है, किसी के नी बैंड है। ये ऐसी कॉमन प्रॉब्लम है जो आजकल हर तीसरे लड़के में मिलती है। तो आप ये सोचिए कि आप इस जॉब के लिए भर रहे हैं तो आप अलग हैं, बहुत लोग लोगों से अलग हैं, तो वैसे ही कंपटीशन यहां कम रहने वाला है। लेकिन इस तरह के लोग भी बहुत सारे हैं जो इसी तरह के फॉर्म को भरते हैं। बात समझ में आ रही है? चलिए, तो अब हम इसके बारे में आगे चर्चा करेंगे। क्या होता है, सीबीटी वन होगा पहले, पहले तो पेपर होगा, उस पेपर की तैयारी करनी है। लेकिन अगर आप मास्टर प्लान के अकॉर्डिंग चल रहे हैं तो आज से ही अगर आप RPF एसआई या कांस्टेबल निकालना चाहते हैं तो आज से ही अपने फिजिकल स्टैंडर्ड पर ध्यान देने लग जाइए।
अभी से ही लग जाइए, मैं अभी आपको आज पूरी डिटेल भी बता दूंगा कि क्या क्या आपकी एफिशिएंसी चाहिए, आपको क्या क्या मेजरमेंट होना चाहिए, कितनी हाइट होनी चाहिए, वो सब मैं अभी आपको बता दूंगा, उससे आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। तो ये आज से ही काम करना है, ये मास्टर प्लान का पहला हिस्सा है। सिलेक्शन होगा, सौ प्रतिशत होगा। चलिए सर आइए, पहला रिटर्न एग्जाम होता है, मतलब रिटर्न मतलब सॉरी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो पढ़कर देना होता है, बिना पढ़े काम नहीं चलेगा इसमें। एक बटे तीन नेगेटिव मार्किंग होती है, ठीक है भैया। आप इन भाषाओं में वो पेपर दे सकते हो, ये सारी भाषाएं, पंद्रह भाषाएं आपको लिखी गई हैं। आपका जो लेवल रहेगा दोनों के लिए टेंथ रहेगा, मैट्रिक लेवल रहेगा, ये देख लो, ठीक है सर। सर पेपर का और क्या होता है, पेपर की ड्यूरेशन नब्बे मिनट रहती है और 120 क्वेश्चन आते हैं। चलो बढ़िया। सिलेबस आपके सामने क्या है, 50 नंबर की जनरल अवेयरनेस आती है, 50 नंबर की केवल अर्थमेटिक आती है। दूसरा फायदा आप ये देख सकते हैं कि आपको एडवांस मैथ इसमें कवर ही नहीं करनी, कोई कवर नहीं करना एडवांस मैथ, ठीक है, कुछ कवर नहीं करना, ठीक है। तो आप लोगों को एडवांस मैथ कवर ही नहीं करनी, केवल अर्थमेटिक अर्थमेटिक कवर करनी है। और क्वेश्चन नंबर सिस्टम के, आपके डेसिमल फ्रैक्शन के, रिलेशनशिप बिटवीन नंबर्स के, fundamental arithmetic operation, percentage, ratio, proportion, ये सब आता है आपका, कंफर्म है। फिर आती है रीजनिंग, रीजनिंग आती है पैंतीस नंबर की। पेपर का लेवल क्या रहता है, पेपर का लेवल बेहद आसान रहता है, इजी इजी रहता है। किन किन का, मैथ और रीजनिंग का पेपर का जो लेवल रहेगा बहुत ही इजी लेवल आता है, बहुत ही इजी लेवल। कैसा आता है वो मैं दिखा दूंगा आपको, चिंता मत करो। इसका लेवल थोड़ा सा मॉडरेट आता है और उसी वजह से थोड़ी सी कट ऑफ आपकी ठीक ठाक चली जाती है, और आ, मतलब ठीक ठाक का मतलब अच्छी खासी चली जाती है इनके इजी होने की वजह से, और उनके थोड़ी सी टफ होने की वजह से चली जाती है। कंपटीशन लड़कियों में कम है, लड़कियों के लिए थोड़ी सी सेफ जॉब ये कहला सकते हैं। सिलेबस क्या है नरेंद्र, मैं आपको पूरा बता रहा हूं, है ना बेटा, पूरा कवर करना पड़ेगा। सर कंपटीशन है तो पूरा पढ़ना पड़ेगा, बिल्कुल पढ़ना पड़ेगा। आप है ना बिल्कुल भी मतलब इसको है ना हल्के में नहीं ले सकते। अगर आप इसको हल्के में ले रहे हो तो आप लोगों को प्रॉब्लम बाद में भी आती है। अगर आप RPF की तैयारी कर रहे हो तो कौन कौन से एग्जाम की तैयारी आपकी ऑटोमेटिक हो जाएगी। आरपीएफ नेक्स्ट ईयर भी आएगा, उसकी तैयारी हो जाएगी। उसके साथ साथ पुलिस के जितने भी एग्जाम होते हैं उनकी तैयारी भी आप कर लोगे। सर अलग से कुछ करना पड़ेगा हमें? कुछ नहीं करना पड़ेगा। तो ये बेनिफिट्स बता रहा हूं, मास्टर प्लान का बेनिफिट है कि तैयारी आप अच्छे से करना शुरू कर दो, क्योंकि आपका पहले सीबीटी होगा, उसके बाद ही आपके मेजरमेंट टेस्ट होंगे। कट ऑफ क्या रहती है अगर मैं बात करूं, देखो कुछ ग्रुप्स होते हैं या जोन नहीं होते हैं। अक्सर आपने देखा होगा रेलवे में जोन होते हैं कि भैया ये अपना क्या कहते हैं, अपने बेंगलुरु जोन से है, अजमेर जोन से है, यहां जोन नहीं होते हैं, ठीक है। हाँ, ठीक है, यहां जोन नहीं होते, यहां केवल ग्रुप्स बनते हैं। अब उस ग्रुप में कितने भी जोनों को वो डाल देते हैं, उस ग्रुप्स के हिसाब से आपकी कट ऑफ जाती है। तो अगर फीमेल की बात करूं ना, तो फीमेल कांस्टेबल की देखिए, ये कट ऑफ पे वीडियो नहीं है, ये एक आइडिया देने के लिए मैं बता रहा हूं, कट ऑफ पर वीडियो नहीं बना रहा हूं मैं, मैं आइडिया देने के लिए बना रहा हूं, है ना sir. Next year, next year कोई एज रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा, इसी साल एज रिलैक्सेशन है जो है आपके पास में, ठीक है। चलिए, तो यहां पर हम ये कह सकते हैं कि देखो फीमेल की कट ऑफ इतनी गई है, जनरल की इतनी कट ऑफ गई है, और मेल की कट ऑफ देखो, अंतर देखना दोनों की कट ऑफ में। ओबीसी की 93 नंबर गई है 120 में से, 120 का पेपर है, 120 क्वेश्चन का, और 93 नंबर ओबीसी की, जनरल की उल्टी कम गई है। अब आप कहोगे सर ऐसा कैसे हो गया कि ओबीसी की ज्यादा चली गई, जनरल की कम चली गई? ऐसा ऐसे हो गया क्योंकि ओबीसी में जो बच्चे फॉर्म भरे थे ओबीसी कैटेगरी से, उनके मार्क्स बहुत अच्छे आए हैं, तो ओबीसी कैटेगरी के अंदर उनकी कट ऑफ अच्छी चली गई है। और जनरल कैटेगरी में मान लो 2000 सीट है, तो उस हिसाब से उनकी कट ऑफ गई है, ठीक है। तो सारी चीजें क्लियर है। नरेंद्र बेस्ट बैच है बेटा, नरेंद्र सब कुछ क्लियर होगा, मैं सारी चीजें क्लियर करूंगा, अभी सामने देखिए आप लोग, ठीक है। चलिएगा, आइए, ओके आइए। अब फिजिकल की बात करता हूं मैं आप लोगों को। सर फिजिकल की तैयारी अभी से करनी है, ये मास्टर प्लान है सिलेक्शन का। अगर आप ये सोचोगे कि नहीं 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 यार कर लूंगा, यार कर लूंगा, नहीं होगा बेटा, नहीं होगा। और आप लोग बहुत लिमिटेड लोग हो, अगर आप वाकई में इस वीडियो को देख रहे हो ना, तो आप सिलेक्शन के लिए ही देख रहे हो, मजाक करने के लिए कोई आरपीएफ का बच्चा वीडियो नहीं देखेगा। क्योंकि आप ये समझ लीजिए, जिसका वजन ज्यादा है, जैसे हम जैसे लोग जो कि फिजिकली दौड़ नहीं सकते, जो कि बेचारे आ, क्या कहते हैं, चेस्ट एक्सपेंडेड नहीं होता जिनका, जिनके मेडिकल स्टैंडर्ड्स फुलफिल नहीं होते, वो तो फेल ही हो गए ना यार। तो आज वो वीडियो भी अगर देख रहे होंगे बच्चे, तो उनका भी ये पता लग जाएगा कि भाई मैं भरूं या ना भरूं। तो ये वीडियो बहुत काम का वीडियो है, बहुत काम का वीडियो है, हर चीज की स्थिति मैं बता देता हूं आपको। देखो ये मेल फीमेल का स्टैंडर्ड है, आप आराम से देख लो। देख लिया फिजिकल मेजरमेंट, ये एसआई के लिए फिजिकल मेजरमेंट ये होना चाहिए। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में ये होना चाहिए, दौड़ इतनी इतनी चाहिए, देख लो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। दौड़ इतनी उतनी मैंडेटरी है, मैंडेटरी दौड़ है ये, ठीक है। उसके साथ साथ आप सभी लोगों के medical examination, medical examination main होता है। अब मैं आपको एक सजेशन देना चाहूंगा, मेरा सजेशन कौन कौन बच्चा मानेगा, मेरा कहना कौन कौन बच्चा मानेगा, और सजेशन भी है, आपकी रिक्वेस्ट भी है, जिससे आपका टाइम भी वेस्ट ना हो और आपको पता रहे कि आपके साथ क्या चल रहा है। चलिए, कौन कौन एग्री करता है बेटा? देखो मेडिकल एग्जामिनेशन होता है एक, रेलवे लेता है, The candidate who appear in document verification, सब कुछ आपने अच्छा कर दिया, आपका फिजिकली फिट भी आप निकल गए और आपने मेजरमेंट टेस्ट भी अच्छे से निकाल लिया। अब आता है मेडिकल एग्जामिनेशन पे बात। सब कुछ आपका क्लियर है, आपको लगा कि आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है, आपका फाइनल सिलेक्शन हो ही गया, बस मेडिकल ही बाकी है, बड़ी खुशी का दिन है, माँ बाप भी खुश हैं, लेकिन एक चीज आपको फिर बर्बाद कर सकती है, उस चीज को ध्यान से सुनना मेरे दोस्तों, वो चीज क्या है, और ये मेरा सजेशन है मेरे छोटे भाइयों, बड़े भाई जिनके लिए भी है वो है, हालांकि अब तो छोटे ही हैं सारे, क्योंकि 28 साल से नीचे नीचे फॉर्म भर सकते हो आप, है ना, ये भी एक अच्छा बेनिफिट है। चलिए आइए देखिए, they, they will have to qualify in medical category B1 as prescribed in the Indian Railway Medical Manual. उनको B1 category में मेडिकल स्टैंडर्ड होना चाहिए, जैसे कि those who wearing glasses और हैविंग फ्लैट फुट, जैसे कि जो ये पहनते हैं, स्पेक्स पहनते हैं, या जिनका फ्लैट फुट है, नॉक नी, जिनके ऐसे ऐसे घुटने रहते हैं ना, स्क्विंट आइज, भैंगी आंखें होती हैं, कलर ब्लाइंडनेस, ये मेन पॉइंट है, other bodily defects are not eligible for appointment, sending for the medical examination will not guarantee employment and doesn't reflect that the candidate has been included in the select list. बेटा जाकर अभी, हाँ जाकर अभी इन्होंने ये लिख दिया है कि जिनके चश्मा लग रहा है, अब कई बच्चे, कई बच्चों का सिलेक्शन हो जाता है जिनका चश्मा लगा रहता है क्योंकि वो 6 मीटर के दूर दिखाते हैं, बट यहां इन्होंने साफ साफ लिख दिया है those who bearing glasses और हैविंग फ्लैट फुट, ये सेलेक्ट नहीं होंगे। लेकिन इन्होंने एक चीज यहां मेंशन की है कि हम मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए will not guaranteed employment, जरूरी नहीं है कि हम गारंटीड एम्प्लॉयमेंट दें, doesn't reflect that the candidate has been included in the selection. जरूरी नहीं है कि हमने मेडिकल के लिए बुला लिया उनको तो वो सिलेक्शन लिस्ट में आ जाए, हम इन कारणों पर निकाल सकते हैं उसे, इन कारणों पर उस बच्चे को हम आउट कर सकते हैं। ये उन्होंने लिख के दिया हुआ है, ये मैंने अपनी मर्जी से नहीं लिखा है। तो आपको क्या करना है, मेरी बात सुनिए, हाँ आपको क्या करना है, आपको एक काम करना है, आपको अभी जाकर अपने नजदीकी हॉस्पिटल में जाकर, हाँ आपके अभी नजदीकी हॉस्पिटल में जाकर जब भी आपको टाइम मिले, आप अपनी कलर ब्लाइंडनेस चेक करवा लेना भाई, अपनी आंखों को भी चेक करवा लेना, और ये, ये ले जाना, ये चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग, स्क्रीनशॉट ले लो। ये देखो नॉक नी का तो आपको पता ही रहता है, फ्लैट फुट का भी आप लोगों को पता ही रहेगा। कलर ब्लाइंडनेस और स्क्विंट आइज, जैसे कि कुछ भैंगे, भैंगा कहते हैं जिनको, जैसे वो देखते किधर है, इशारा किधर होता है, वो वाले भी अलाउड नहीं है, ठीक है। और ये मैं इसलिए भी दिखवा रहा हूं कि आप लोगों का फिर सपना रहता है, मान लो पुलिस में जाने का, तो वो नहीं हो पाएगा अगर इनमें से कुछ है तो। तो वैसे ही कंपटीशन कम है, तो मास्टर प्लान के अंतर्गत ही ये बातें आती है कि मास्टर प्लान के अंतर्गत ये चीजें हैं सारी की सारी। ठीक है मेरे दोस्तों, सेंडिंग फॉर द मेडिकल, अब कलर ब्लाइंडनेस आप एक बार है ना अपने मेडिकल डिपार्टमेंट में जाकर चेक करवा लेना मेरे कहने पर, क्योंकि कई बार क्या होता है कलर ब्लाइंडनेस के बारे में कई सारे बच्चों को पता ही नहीं रहता है, है ना। आसपास जाना, बी वन कैटेगरी में हाँ जो भी चीजें आती हैं वही डॉक्टर सजेस्ट करेगा। आप है ना, जैसे बी वन कैटेगरी में आपके पास ग्लासेस लगे हुए हैं मान लो, तो अगर आप पूछो कि सर कुछ हो सकता है क्या, मुझे बी वन कैटेगरी में आना है, तो मेडिकल स्टैंडर्ड फिक्स होते हैं, ठीक है, हाँ ठीक है। चलिए, तो ये सारी चीजें प्लीज है ना मेरे कहने पर एक बार कर लेना। भाई देखो प्रॉब्लम है तो उसका सॉल्यूशन आपको ही निकालना पड़ेगा, अभी से ही कर लोगे तो हो जाएगा काम, ठीक है। चलिए, तो ये बात मेरा सजेशन है। बाकी ये कांस्टेबल के स्टैंडर्ड्स हैं, आप देख सकते हैं, ये मैंने सब कुछ बता दिया, दौड़ भी बता दी, सब कुछ बता दिया आपको, ठीक है भैया। चलिए, तो मास्टर प्लान में युद्ध की तैयारी युद्ध से पहले की जाती है। आप सभी लोगों को क्या करना है मैं बहुत अच्छे से बता चुका हूं। आप लोगों के लिए मास्टर प्लान बहुत ही लिमिटेड लाइनों में मैं कह सकता हूं। पहला प्लान, पहली चीज आपको क्या करनी है, अपने चेकअप्स करा लेने हैं, चेकअप्स चेकअप करा लेने हैं। दूसरा, अभी से ही तैयारी शुरू करो, अभी से फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट की, फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट की तैयारी शुरू कर दो। तीसरा, पढ़ना शुरू कर दो सिलेबस के अकॉर्डिंग, आराम आराम से पढ़ो, जल्दबाजी नहीं है। सर पढ़ना सिलेबस के हिसाब से, सर कितने घंटे पढ़े, शुरू में बस केवल और केवल आप दो से तीन घंटे निकालो, बस दो से तीन घंटे निकालो और फिर धीरे धीरे इनको पांच से छह घंटे कर लो, ज्यादा आपको टाइम देना भी नहीं है। क्यों नहीं देना कि पेपर का लेवल मैं आपको पहले बोल चुका हूं इजी आता है, तो आपको इतने घबराने की कोई बात नहीं है इसमें। बस अगर आप अच्छे से कवर कर लोगे तो आने वाले समय में आपके सारे एग्जाम निकल जाएंगे, क्योंकि आपको ये पता है, हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, आपको पता है सारे एग्जाम्स में यही चीजें आती हैं और आपको फिजिकली फिट हो तो यही भगवान की बहुत बड़ी देन है आपके ऊपर। फिजिकली अगर आप फिट हो, आप लोगों की कोई दिक्कत, हाँ दिक्कत नहीं है, तो ही भगवान की बहुत बड़ी देन है और यही मेजर कंसर्न होता है। दूसरी बात, कई बच्चे मेरे से पूछते हैं सर जैसे मान लो कोई फिजिकल में तेजी से दौड़ गया और कोई कम तेजी से दौड़ा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो क्वालिफाइंग इन नेचर है, बस दौड़ पूरी करनी है टाइम से। इसमें कोई ज्यादा जल्दी दौड़ने वाला कम जल्दी दौड़ने वाला का कोई लॉजिक नहीं है बेटा, है ना, ठीक है। तो सिलेबस को आराम आराम से पढ़ना शुरू करो, कोई जल्दबाजी नहीं है। आराम आराम से क्यों पढ़े सर, हम तो जल्दी जल्दी पढ़ेंगे। आराम से पढ़ो, रेगुलर पढ़ो लेकिन, है ना, आराम से पढ़ो लेकिन रेगुलर पढ़ो। रेगुलर पढ़ना शुरू करोगे तब जाके काम चलेगा। सर रेगुलर में क्या क्या पढ़े हम, देखो जीके पढ़ना शुरू करो, जीके पढ़ना शुरू करो। सर जीके कैसे पढ़े, रात को फ्री क्लास चलती है रात को नौ बजे, रात को नौ बजे, अभी जैसे अभी आपके भवानी सर क्लास लेंगे, वो जीके की क्लास लेते हैं, है ना, अभी हिस्ट्री चल रही है, आपको पता नहीं होगा लेकिन आप जब देखोगे ना हिस्ट्री पढ़ोगे तो बस आपको कुछ नहीं करना, रात को ऐसे ऐसे बिस्तर लेटाया, जमीन में बैठे, और सुनते रहो यार, मास्टर को क्या दिक्कत है तुम्हें, ठीक है। रात को 9 बजे मान लो अगर मैथ आपको कवर करनी है तो मैथ जिनको बेसिक कमजोर है, तो बेसिक जिनका वीक है, वो बेसिक जिनका वीक है वो तो देखो फाउंडेशन ज्वाइन कर लेना बिना किसी दिक्कत के। कितने का बैच है? केवल RPF के लिए केवल 499 का बैच है, वो भी 2 दिन के लिए है ना, 2 डेज के लिए ऑफर है महाशिवरात्रि का, ठीक है सर। और बाकी रही बात रीजनिंग की, तो अगर आप रीजनिंग का भी लेना चाहते हो तो रीजनिंग के देखो फ्री क्लास भी ले सकते हो और पेड क्लास भी ले सकते हो। अगर रीजनिंग अच्छी है तो आराम से आप फ्री क्लासेस से काम चला सकते हो, बाकी पेड क्लास में आपका कंप्लीट बैच भी आप ले सकते हो। तो ये आपका मास्टर प्लान है। सर तैयारी अभी से करना शुरू कर दें? बिल्कुल अभी से करना शुरू कर दो आप लोग, ठीक है सर। जीके जीएस क्लास का बेटा चल रही है अमित, 9 बजे क्लास चलती है अभी, मेरे मेरे इस क्लास के बाद 9 बजे क्लास है सर की, है ना। एक बार आप उसको क्लास में भी आ जाना, उस क्लास में भी आप देखना, ठीक है। चलिए मैं आपको क्या कराने वाला हूं, इससे आपकी शुरुआत करने वाला हूं मैं। कितने बच्चों को सही लगा मेरी ये बात? कल रात को 8 बजे, मतलब कल इसी समय रात को 8 बजे मैं मिलूंगा आप लोगों को, और रात को 8 बजे कल मैं आपको कराऊंगा RPF Constable का गणित का पेपर 2018 में कैसा आया, क्या लेवल रहता है। सर इससे हमें क्या फायदा मिलेगा? ये मास्टर प्लान का हिस्सा है, इससे आपको यह पता चलेगा कि यार इस तरह का लेवल गणित का आता है पेपर में, ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ऐसे क्वेश्चनों को करना करा जाता है, इतनी इतनी कट ऑफ जा सकती है, कट ऑफ हाई जाने का कारण क्या है, और आप लोगों को कितनी तैयारी करनी है, यह भी आपको यहां पेपर से पता चलेगा कि यार किस लेवल की तैयारी करनी है। मतलब अगर थोड़ा ढंग का लेवल आपने पढ़ लिया तो आप पेपर बहुत अच्छा करके आ जाओगे, और वो तैयारी जो है ना वो खराब नहीं होगी, वो तैयारी कभी वेस्ट नहीं होती है, वो तैयारी आप लोगों के लिए अच्छी होती चली जाएगी ओवर द टाइम. टाइम देते रहोगे तो आपको तैयारी अच्छी होती चली जाएगी, है ना। तो कल रात को 8 बजे हम मिलेंगे आपसे। ये अभी मैं इसका इवेंट भी बनवा दूंगा, कांस्टेबल का पेपर मैं करवाऊंगा, कांस्टेबल वाला पेपर, ठीक है। हाँ, पढ़ाई धीरे धीरे करते रहो, फिजिकल पर भी ध्यान दो, पढ़ाई पर भी ध्यान दो, लेकिन आराम से पढ़ो, रेगुलर पढ़ो, रोज पढ़ो, रेगुलर पढ़ो। ऐसा नहीं है कि एक दिन खुशी खुशी में झंडा गाड़ दूंगा और मैं बन गया पुलिस वाला, ऐसे हल्ला मचाने वाले बच्चे तो 2 दिन नहीं पढ़ पाते हैं बेटा। अगर आप रेगुलर पढ़ने वाले छात्र हो तो आपको रेगुलर पढ़ाई शुरू कर देना है, ठीक है। सर मैं तो है ना रेगुलर पढ़ना चाहता हूं, और साथ के साथ फिर संडे को भी मैं वीडियो लेकर आऊंगा आपके लिए। ये यूट्यूब पर मैं वीडियो बता रहा हूं आपको, संडे को कब लेकर आऊंगा वो टाइम आपको संडे को पता लग जाएगा, कल मैं मेंशन कर दूंगा आपको, कल रात को 8 बजे। संडे को मैं पिछले साल के जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं, वो भी कौन से वाले जिन्होंने सभी को किया था परेशान, वो सारे प्रश्न संडे को कराने वाला हूं मैं। ये यूट्यूब पर भी चलेगा, तो लगातार आपकी तैयारी चलती रहेगी। फिर भी अगर किसी की कमजोर है, गणित कमजोर है, उसको पूरी जनरल अवेयरनेस पढ़नी है, हरीश सर की रीजनिंग पढ़नी है, तो ये हमारा बैच भी है, उसे भी आप ले सकते हो। 1299 में है, नौ तारीख तक, नौ मार्च तक शिवरात्रि का ऑफर चल रहा है, नौ मार्च तक ये ऑफर चलेगा, ठीक है। सर कैसे मिलेगा बैच? सर मुझे मैथ का लेना है केवल, तो मैथ का बेटा बैच केवल है जिसमें अर्थमेटिक पूरी है, नंबर सिस्टम है और मेंसुरेशन है, वो बैच चार सौ निन्यानवे का मिलेगा, ये भी ऑफर में है। अभी छह सौ निन्यानवे का आपको दिखाएगा, ये दो सौ रुपए का ऑफर आपका चल रहा है, दो सौ रुपए का ऑफर आपका चल रहा है, शिवरात्रि का ऑफर चल रहा है, ठीक है। तो अपनी एप्लीकेशन पर जाकर ले सकते हो। कैसे जाओगे? एप्लीकेशन है quick tricks by sahil sir, quick tricks by sahil sir में पेड कोर्स पर जाना, अपना इस बैच को लेना इस पे क्लिक करना, इस बैच को लेना इस पे क्लिक करना। पूरा लगभग सिलेबस कंप्लीट होने वाला है, मेरा एक चैप्टर बचा हुआ है। आराम से पढ़ते रहो, आराम से पढ़ने के लिए ये बैच, आराम आराम से पढ़ने के लिए। सिलेबस के लिए जैसे मान लो इस पे क्लिक किया तो आपको ज्वाइन पे क्लिक करना है, तो आपके नंबर पे एक लिंक आएगी, check your SMS and email payment link, तो आपके एसएमएस आ जाएगा, उस पर पेमेंट कर देना। जैसे आपने ये वाला बैच लिया तो यहाँ कूपन लगेगा, यहाँ नीचे वाला कूपन पे क्लिक कर देना, कूपन पे क्लिक करोगे तो डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, तो अपनी एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप पढ़ाई करना शुरू करो, ठीक है। अगर पूरा आरआरबी लेना चाहते हो तो उसमें सारी तैयारी हो जाएगी, वो आपकी मर्जी है, ठीक है दोस्त। चलिए, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, अभी अभी क्लास भी है आपकी, हाँ, तो आराम से अभी आप क्लास भी लेना जीके की और फिर बताना कैसी लगी क्लास। तो हाँ, पूरा मैं पढ़ाऊंगा, चिंता मत करो, पूरी तैयारी मैं करवाऊंगा। अभी कल रात को आठ बजे हम मिलते हैं, पहले अपन गणित का पेपर करते हैं, और जिन बच्चों को बैच लेना है, जिनको आराम से पढ़ना है, वो बैच भी ले सकता है, ठीक है। मैथ का बैच ले सकता है, मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए का है, आराम से ज्वाइन करके पढ़ाई कर सकता है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।